Pubg mobile या मैं कहूँ BGMI is back and BGMI से यार कितनों के इमोशंस जुड़े हैं। कोई BGMI खेलता है फॉर फन, कोई BGMI खेलता है एज अ स्पोर्ट्स प्लेयर, कोई BGMI खेलता है एज अ कंटेंट क्रिएटर। चीजें बहुत सारी है, बट ये सभी चीजें अच्छे से करने के लिए you need a powerful phone. अब देखो यार, जो पैंतीस चालीस हजार के आसपास फोन मिलते हैं वो ऑलरेडी बहुत पावरफुल होते हैं। सो उन फोन्स की बात अपन करने में नहीं वाले। इस video में मैं आपको 15,000 के बेसिक बजट से लेकर 30,000 रुपीज तक के मोस्ट पावरफुल फोन्स बताने वाला हूँ। लिस्ट में इंक्लूडेड ये सभी फोन्स अपनी अपनी प्राइस रेंज के बिल्कुल परफॉर्मेंस किंग्स हैं। डिस्प्ले, रिफ्रेश रेट, बैटरी सबकी बात करेंगे। दोस्तों this video is all about top 5 best gaming phones जो कि आप 15 से 30,000 रुपीज के बीच में खरीद सकते हो। लिस्ट की शुरुआत करते हैं 15,000 के एंट्री लेवल बजट से। दोस्तों लिस्ट में पांचवें नंबर पे आता है Infinix zero 5G smartphone. ये फोन आपको 15 से 16,000 के आसपास मिलता है एंड विद डिमेंसिटी 920 चिपसेट ये फोन 15,000 रुपए के आसपास का मोस्ट पावरफुल फोन निकल के आता है। एट जीबी की आपको रैम मिलती है, वन ट्वेंटी एट जीबी की स्टोरेज, सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस का एक फुल एचडी प्लस डिस्प्ले है, fifty plus two plus two megapixels का रियर एंड सिक्सटीन मेगापिक्सल्स का फ्रंट कैमरा है। एज कंपेरिजन भी यार प्राइस के हिसाब से ओवरऑल कैमरा भी डिसेंट है। फाइव थाउजेंड एम एच की आपको बैटरी मिलती है and battery supports thirty three watts of charging. यानी फोन आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट भी ऑफर करता है। And for powering these things up Dimensity 920 chipset Infinix zero 5G में आपको मिलता है। दोस्तों इस प्राइस रेंज में मिलने वाला मोस्ट पावरफुल चिपसेट है ये, बट इतना पावरफुल भी नहीं है कि गेमिंग के लिए फ्यूचर प्रूफ हो। अगर आपको लो टू मीडियम सेटिंग्स पे गेमिंग करनी है, BGMI आप लो या मीडियम सेटिंग्स पे खेलोगे then हाँ उस केस में आप ये फोन ले सकते हो। यार 90 fps तो भूल जाओ बिल्कुल, आपको 50 से 60 fps के बीच में ये फोन निकाल के दे देगा। एंड हाँ that's it, पंद्रह हजार रुपए के gaming phone से आप एक्सपेक्ट भी इतना ही कर सकते हो। ओवरऑल प्राइस के हिसाब से it's a powerful phone. Based upon variant Infinix zero 5G आपको 15,000 से 17,000 रुपीज के बीच में मिलेगा। और हाँ दोस्तों, लिस्ट में मैं आपको जितने भी gaming phone बता रहा हूँ इन सब की बाइंग लिंक्स डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, so you can check them out if you are interested. यार ये अपकमिंग फोन रेडमी की तरफ से आने वाला बहुत पावरफुल फोन है। मैं बात कर रहा हूँ Redmi k50i की। 20 से पच्चीस हजार रुपए के बीच में ये फोन आपको मिलता है एंड गेमिंग परफॉर्मेंस इस फोन की बहुत ही अच्छी है। इतने एक्सेप्टेबल बजट पर ये फोन आपको डिमेंसिटी 8100 चिपसेट ऑफर करता है। Redmi k50i का पिछले फोन के कंपैरिजन में परफॉर्मेंस गैप बहुत ही बड़ा है। इवन जो स्नैपड्रैगन 870 वाले फोन्स आपको 30,000 तक मिलते हैं ना, उन फोन से भी better gaming performance Redmi k50i आपको निकाल के देगा। But as compare to Snapdragon 870 वाले फोन्स इतना स्टेबल फोन नहीं है ये। 6.6 इंचेस का आपको full HD plus IPS LCD display मिलता है। हाँ दोस्तों, इस रेंज में भी एमोलेड डिस्प्ले इस फोन में नहीं है और वो इसलिए नहीं है because IPS display देकर 144 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट इस फोन में आपको दी गई है। कंपैरेटिवली फास्ट यूएफएस 3.1 स्टोरेज आपको मिलती है एंड 25,000 के अंडर ही six GB and eight GB RAM variant इस फोन का आपको मिल जाता है। 5080 एमएएच की बैटरी है इस फोन में। बैटरी 67 वॉट्स की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करती है। 64 प्लस एट प्लस टू मेगापिक्सल्स का रियर एंड 16 मेगापिक्सल्स का फ्रंट कैमरा है। कैमरा मैं ऐसा नहीं कह रहा इस फोन का बेकार है, but not the best in segment. Fingerprint आपको साइड माउंटेड मिलता है। यार दिखता भी ये फोन काफी मिनिमल है, कोई ऐसा स्पेसिफिक गेमिंग लुक नहीं है इस फोन का, बट परफॉर्मेंस के मामले में ये फोन एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। यार मैं और क्या ही बताऊं, this is a perfect budget gaming phone based upon variant 20,000 से 24,000 रुपीज के बीच में आपको मिलेगा। दोस्तों लिस्ट का तीसरा फोन है iQOO Neo 6। यार ये फोन आता था 30,000 रुपीज के प्राइस पॉइंट पर, बट अब ये फोन सस्ता हो चुका। एग्जैक्टली 25,000 का इस फोन का एट जीबी रैम वेरिएंट आपको मिल जाता है। It's a really good balance phone. आपको कैमरा अच्छा चाहिए वो आपको मिलता है, डिस्प्ले भी बहुत सही है एंड फॉर परफॉर्मेंस स्नैपड्रैगन 870 चिपसेट मिलता है इस फोन में आपको। And Snapdragon 870 chipset Indeed एक फ्यूचर प्रूफ गेमिंग चिपसेट है। बाकी 6.62 इंचेस का full HD plus AMOLED display मिलता है आपको। 120 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट है एंड 1300 निट्स की पीक ब्राइटनेस आपको मिलती है। यार ये फोन आता है 64 plus 8 plus 2 megapixels camera के साथ में। Front camera is also decent. 4700 mAh की आपको मिलती है battery which supports 80 watts of fast charging, जो कि बहुत है। विद इन अ फ्लैश ये फोन चार्ज हो जाता है। स्नैपड्रैगन 870 चिपसेट इस फोन में आपको मिलता है, but because it's our latest phone थोड़ी अच्छी ऑप्टिमाइजेशन के साथ में 870 आता है। यार इस फोन में आपको इतने ज्यादा गेमिंग रिलेटेड फीचर तो नहीं मिलते, बट हाँ ये फोन ओवरहीट नहीं होता। मैंने खुद ट्राई करा है in comparison with other 870 phones. खराब एम्बिएंट रूम टेम्परेचर के बाद भी iQOO Neo 6 का कैस्केड कूलिंग सिस्टम इस फोन को गर्म नहीं होने देता। कमी इस फोन में केवल एक ही थी कि मुझे ओवर प्राइस लगता था, but not anymore. If you want a perfect gaming plus camera phone then iQOO Neo 6 आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है। 25,000 रुपीज का ये फोन आपको मिल जाएगा। दोस्तों जिस तरह रेडमी ने 20 से 25,000 के प्राइस पॉइंट के लिए अपना Redmi k50i gaming phone launch करा था, वही सेम काम iQOO ने भी करा है। At number 2 we have iQOO Neo 7, 30,000 rupees की रेंज का बेस्ट फोन है जो कि आप गेमिंग के लिए खरीद सकते हो। 6.78 इंचेस का कंपेरेटिवली बड़ा एमोलेड डिस्प्ले मिलता है आपको, 120 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट है एंड 1300 निट्स की पीक ब्राइटनेस आपको मिलती है। 30,000 के अंडर 8 GB RAM and 128 GB storage variant मिलेगा आपको। 64 प्लस 2 प्लस 2 मेगापिक्सल्स का रियर एंड 16 मेगापिक्सल्स का फ्रंट कैमरा है। Again camera setup is not that good. 5000 mAh की आपको मिलती है बैटरी एंड 120 वॉट्स की फास्ट चार्जिंग है। लगभग 25 मिनट में 0 टू 100% चार्जिंग ये फोन क्लेम करता है। एंड यार 120 watts of charging is really fast. और परफॉर्मेंस आपको डिमेंसिटी 8200 चिपसेट मिलता है। It's a 4 nm based chipset या डिमेंसिटी 8200 स्नैपड्रैगन 888 से भी काफी पावरफुल है। आप स्कोर से देखो and it's a really performance beast. अगर आपको फ्यूचर प्रूफ गेमिंग के लिए एक फोन चाहिए ना, देन हाल फिलहाल 30,000 के आसपास iQOO Neo 7 से बेटर ऑप्शन नहीं है। एग्जैक्टली 30,000 रुपीज का ये फोन आपको मिल जाएगा। दोस्तों at number 1 we have Moto Edge 30 Pro। इस फोन की लॉन्च प्राइस थी 50,000 रुपीज एंड हाल फिलहाल ये फोन आपको 30 से 35,000 के आसपास का मिल रहा है। यार मेरे हिसाब से एक रीजन में नहीं बनता कि आप ये फोन ना लो। From stock Android to camera to performance सब कुछ Moto Edge 30 Pro आपको बिल्कुल टॉप टियर ऑफर करता है। एंड हाँ it's the most affordable phone जो कि स्नैपड्रैगन 8 जेन 1 चिपसेट के साथ में आता है। इस फोन में आपको 6.7 इंचेस का ओलेड डिस्प्ले मिलता है which comes with 144 hertz की रिफ्रेश रेट एंड अगेन इस फोन का डिस्प्ले HDR10 plus है। 8 GB RAM 128 GB storage मिलती है आपको। UFS 3.1 storage है। 50 प्लस 50 प्लस 2 मेगापिक्सल्स का रियर कैमरा है एंड 60 मेगापिक्सल्स का फ्रंट कैमरा है। आफ्टर गूगल पिक्सल 6 से सेकंड बेस्ट कैमरा फोन है इस लिस्ट का। 4800 mAh की बैटरी है एंड 68 वॉट्स की आपको फास्ट चार्जिंग मिलती है। पर परफॉर्मेंस आपको इस फोन में स्नैपड्रैगन 8 जेन 1 चिपसेट मिलता है एंड परफॉर्मेंस को अगर हम स्कोर्स में कंपेयर करें then आपको अगेन साढ़े नौ लाख के आसपास का एंटुटू स्कोर मिलता है। ऊपर से आपको मिलता है स्टॉक एंड्रॉइड, कोई ऐप्स नहीं, कोई ब्लोटवेयर नहीं, प्रॉपर स्टॉक एंड्रॉइड का एक्सपीरियंस भी Moto Edge 30 Pro आपको दिला देगा। यार 50,000 के आसपास एक ओवर प्राइस फोन था ये, बट 30,000 में तो it's a steel deal. आपको Moto Edge 30 Pro 30 से 35,000 रुपीज के बीच में मिल जाएगा। सो दोस्तों ये थे वो सभी फोन्स जो कि BGMI खेलने के लिए आप खरीद सकते हो। मैंने आपको 15,000 के मिनिमम बजट से लेकर 35,000 के आसपास तक के मोस्ट पावरफुल फोन्स बता दिए। इससे ऊपर भी अगर आपको जाना है Asus के gaming phones खरीदने की बजाय आप सीधे आईफोन ले लो। आईफोन्स कंपेरेटिवली आपको बेटर एंड स्टेबल परफॉर्मेंस देंगे। बाकी बात करें एंड्रॉइड gaming phones की, अपने अपने प्राइस सेगमेंट को लिस्ट के ये सभी फोन्स बहुत ही अच्छे से जस्टिफाई करते हैं। इन सभी फोन्स के लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहां से you can easily check these out. For now दोस्तों that's it for today's video and as always I will meet you in the next one.